नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel electrician and plumber Vishal पर। आज हम टॉयलेट का फिटिंग करने वाले हैं। यहाँ पे हमने मार्किंग कर लिया है, किस तरह से कौन सा पॉइंट देना है उसके लिए पहले से मार्किंग कर लिया है। अब यहाँ पे हम झरी मार रहे हैं। झरी मारने के बाद इसको तोड़ देंगे। आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी, आप वीडियो के अंत तक बने रहें। टॉयलेट का फिटिंग कैसे करना चाहिए, कैसे 4 इंच का टॉयलेट का पाइप लगाना चाहिए, उसकी सभी जानकारी मिल जाएगी। ये हमने रोटरी हैमर से अपना ये झरी तोड़ दिया है। ये देखिए कौन सा पॉइंट कितना इंच पे होना चाहिए। ये देखिए हम पाइपिंग कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम एल्बो लगाएंगे। हम जितने भी जॉइंट बनाते हैं उनको रफ करना चाहिए। ये एल्बो हम यूरिनल के लिए दे रहे हैं कि आगे अपन को यूरिनल का पॉइंट चाहिए। यहाँ हम टी लगाने वाले हैं। ये अपना रेड्यूसर टी है 1.75 इंची का। यहाँ पे हम जो अपना वन पीस आता है टॉयलेट का, उसके सिस्टम के लिए है, उसके टैंक के लिए है। दोस्तों जितने भी जॉइंट बनाते हैं उनको रफ करना चाहिए, क्योंकि एल्बो टी जितने भी हम जॉइंट बनाते हैं उनकी ग्रिप मजबूत बनी रहे। यहाँ पे भी एक टी लगा है, ये फ्री हैंड जेट के लिए, जिसे हम पिचकारी भी बोलते हैं। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। आपको इसी चैनल पर दोनों वीडियो Electrician और प्लम्बर ये दोनों की जानकारी मिल जाएगी। काफ़ी लोग सॉल्वेंट को काफ़ी ज़्यादा लगाते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों। सॉल्वेंट इतना ही लगना चाहिए कि अपने जो जॉइंट है उन्हें जोड़ने पर वो बाहर आ जाए और पाइप और जॉइंट के चारों तरफ एक राउंड बन जाए, एक लेयर बन जाए। यहाँ पे हम टी लगा रहे हैं। ये टी हम एक टेप जिसे नल बोलते हैं उसके लिए है। काफ़ी लोग सॉल्वेंट बहुत ज़्यादा लगाते हैं, नीचे भी गिर जाता है। हमें उस तरह से सॉल्वेंट नहीं करना है, अपने को 2 या 3 राउंड मारकर पाइप पे लगा देना है। दोस्तों काम चाहे टॉयलेट का हो या बाथरूम का, हमें 1 इंच का पाइपलाइन काम में लेना चाहिए, क्योंकि 1 इंच पाइप काम में लेने से पानी का प्रेशर अच्छा बना रहता है, किसी भी तरह का कोई फ़र्क नहीं पड़ता प्रेशर पर। और एल्बो की जगह हमें ज़्यादा से ज़्यादा 45 लगानी चाहिए, पानी का प्रेशर कम ना हो पाए।
ये हम एक छोटा सा पाइप का टुकड़ा कटिंग किया है और इसे हम दो 45 में जोड़ देंगे। 1 इंच के 45 जिसे शू एल्बो भी बोलते हैं। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करें वीडियो पसंद आए तो। और इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए, हर वीडियो की जानकारी लेने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें, वीडियो के अंत तक बने रहें। यहाँ पे हम एक ब्रास्टी लगाने वाले हैं जो एक आधा का होगा ब्रास्टी। अब यहाँ पे हमने जो टी छोड़ी है, यहाँ पे हम ब्रास एल्बो लगाने वाले हैं। ये अपना वन पीस के सिस्टम के लिए, मतलब टैंक के लिए आ चुका है ये पॉइंट। ये फ्री हैंड जेट के लिए, पिचकारी के लिए है। ये अपना नल का पॉइंट है जिसे हम डब्बे का पॉइंट बोलते हैं, डब्बे के लिए है। ये हमने टॉयलेट के लिए 3 पॉइंट बनाए हैं और एक पॉइंट ये नल टेप के लिए एक्स्ट्रा है। ये यूरिनल के लिए पॉइंट है, यहाँ पे यूरिनल लगेगा। ये हम शेडर क्लिप शेडर लगा रहे हैं cpvc का 25 mm का, जिससे पाइप हिल ना पाए।
ये पाइपिंग फिक्स हो चुका है, हमारे ये कंप्लीट काम हो चुका है। हम इन पे डाट पे, ये ब्रास एल्बो पे डाट लगा रहे हैं, जिससे जब प्लास्टर हो तो पाइप के अंदर कचरा ना जाए। ये देखिए इस तरह से हमने ये अपना फिटिंग किया है दोस्तों 1 इंच का। आप देख सकते हैं ये यूरिनल के लिए, ये 1 फीट शीट के टैंक के लिए, ये फ्री हैंड जेट पिचकारी के लिए, ये डब्बे के लिए और एक पॉइंट एक्स्ट्रा है। ये फिर हमने बाहर पॉइंट लिया, इससे बाहर से इसका फिटिंग आया है 1 इंच का ही। यह 245 लगा के टी लगा के हमने यहाँ पे वॉश बेसिन के लिए पॉइंट बना दिया है। नीचे 245 लगा के इधर टैंक बना हुआ है, उस टैंक तक लाइन लेके गए हैं 1 इंच का। ये देखिए ये इधर अंदर हमने लाइन दे दी है। ये रहा, ये लाइन यहाँ से कनेक्ट होके ये जो टेप लगा हुआ है ये 0.75 इंच का लाइन है, 1 इंच का लाइन बनेगा, ये यहाँ पे जुड़ने वाला है। ये 2 इंच का लाइन है, यहाँ पे बड़ा टैंक बना हुआ है, उस टैंक से ये लाइन आ रहा है। ये देखिए इधर साइड में है। ये देखिए हमने टी लगा के यहाँ पे टी लगा के आगे डाट दिया है कि कोई लाइन काम में लेना हो तो आगे ले सकते हैं। यहाँ एल्बो और 45 से लाइन को ऊपर से टी में जोड़ दिया है। एक ऊपर के लिए हमने केप लगा दिया, कभी काम में लेना हो ये टेप लगा दिया, 245 यूनियन वाला लगा दिया है। इस तरह से हमने ये पूरा फिटिंग किया है। दोस्तों अब 4 इंच का पाइप कैसे लगाते हैं उसके बारे में आपको बताने वाले हैं। टॉयलेट का 4 इंच का पाइप। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों ये 4 इंच का पाइप है। पीछे से दीवार में जब प्लास्टर ना हो तो अपन इसको 11 इंच से 12 इंच तक रख सकते हैं, कम से कम 10 इंच और ज़्यादा से ज़्यादा 12 इंच हम इसे रख सकते हैं दीवार से। और साइड वाली दीवार से हम इसे 18 इंच रखेंगे, 18 इंच 19 इंच। अब पीछे से ही अपन को 10 से 12 और साइड से 18 से 20 रख सकते हैं। ये हमारा बाहर का पॉइंट है, ये बाहर यहाँ पे टैंक बन, वो सेफ्टी टैंक बनेगा। ये अंदर से जो साइड में पानी गिरेगा उससे उसके लिए है 1.5 इंच का लाइन। ये वॉश बेसिन के लिए है। ये फिर हमने एल्बो लगा के बाहर छोड़ दिया लाइन को।